Hello friends, happy Karwachauth. मेरी तरफ से करवा चौथ की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज खुशी के मौके पर मैंने सोचा कि कुछ मीठा बनाया जाए, तो मैंने बनाई है रसमलाई, जो कि बहुत ज़्यादा यमी बनी है। तो चलिए मेरे साथ इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए लेंगे हम दो लीटर मैंने फुल क्रीम मिल्क लिया है और लिया है मैंने ड्राई फ्रूट, जिसमें कि पिस्ता, काजू, बादाम और छोटी इलायची का पाउडर, और इधर लिया है कॉर्नफ्लोर, चीनी और कुछ केसर के धागे मैंने दूध में भिगो के रख दिए हैं। तो इसमें हम किशमिश नहीं डालते हैं, तो यही ड्राई फ्रूट डाला जाता है। तो गैस पर मैंने दो जगह पतीले चढ़ा दिए हैं, एक में हम बनाएंगे Rabri और एक में बनाएंगे हम पनीर। तो सबसे पहले हम पनीर बना लेते हैं। तो पनीर बनाने की वीडियो जो है मैंने अपलोड की हुई है, आप चेक कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। तो जब भी आप कोई मिठाई घर में बनाते हैं तो पनीर हमेशा घर में ही बनाएं, तो उससे पनीर का जो आ, घर के पनीर की जो मिठाई बनती है वो ज़्यादा अच्छी बनती है। तो अगर आपके पास नहीं टाइम है तो चलो बाज़ार से ले लेते हैं, लेकिन घर के पनीर की बात ही कुछ अलग होती है। तो दूध उबल चुका है हमारा, तो इधर भी हम Rabri बनाने के लिए एक लीटर दूध जो है मैं इसमें डाल दूंगी। आप नॉन स्टिक की कढ़ाई यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि नीचे नहीं लगता है इसमें दूध। तो ये जब तक उबल रहा है कढ़ाई में दूध, तब तक हम पनीर बनाने की तैयारी शुरू कर लेते हैं। तो दूध उबल चुका था और उसको दो मिनट के बाद हमने पनीर बनाना है। तो ये देखिए सिरके का पानी के साथ पूरा पानी और दूध अलग हो चुका है, बहुत अच्छा पनीर बना है हमारा। तो एक साफ मलमल का कपड़ा ले लेंगे और उसमें इसको छान लेंगे। और ये देखिए पनीर तो बहुत अच्छा बना है। और इसको हमने, चाहे आप पनीर को नींबू से फटाएं, चाहे आप इसको सिरके से फटाएं, लेकिन इस पनीर को जब आप हम यूज़ करेंगे उससे पहले हमने इसको कम से कम भी चार से छः बार आ, साफ पानी से धोना है, ताकि इसमें नींबू का और या सिरका कोई भी चीज़ है उसकी खटास की स्मेल बिल्कुल नहीं आनी चाहिए, नहीं तो मिठाई का स्वाद सारा ख़राब हो जाएगा। तो इसको कम से कम भी पाँच से छः बार साफ पानी से, जो नॉर्मल आता है पानी, मतलब फ्रिज का पानी नहीं, नॉर्मल पानी से हमने अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। और वॉश करने के बाद इसको कपड़े को हम निचोड़ के पूरा अच्छे से सारा पानी इसमें से निकाल देंगे। और कहीं टैप पे या कहीं भी आप इसको टांग दीजिए ताकि सारा पानी ड्रेन आउट हो जाए। तो कम से कम भी पंद्रह से बीस मिनट हम इसको टांग के रखेंगे। तो सबसे पहले इसको अच्छे से हमने बांध के ये कर देना है, निचोड़ लेना है, जितना पानी हम निकाल सकते हैं निकाल देंगे। और अब इसको हम एक साइड में रख के टांग देंगे कहीं। तो Rabri बनाने की तैयारी कर लेते हैं। जो मैंने ड्राई फ्रूट लिया था वो मैंने छोटे छोटे पीसेस में क्रश कर लिया है, ये देखिए। तो हमने पूरा ड्राई फ्रूट ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा एक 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 चम्मच हम इसको बचा के रख लेंगे। तो क्योंकि इसको हम एंड में इसको गार्निश करने के लिए यूज़ करेंगे।
तो बादाम, काजू और पिस्ता ये तीनों चीज़ें मिला दी हैं। छोटी इलायची का पाउडर और इधर हमने केसर जो दूध में भिगो के रखा था इसको भी ऐड कर लेंगे। अगर आपको इसमें थोड़ा सा ज़्यादा येलो कलर चाहिए तो आप इसमें लड्डू का कलर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पिस्ता अपना रंग बहुत अच्छा देता है। तो लेकिन अगर किसी को गाढ़ा चाहिए तो वो आर्टिफिशियल जो कलर है वो ऐड कर सकते हैं। तो इसमें मैंने तीन चम्मच चीनी मिलाई है, तो आपकी परफेक्ट Rabri बनेगी। तीन चम्मच चीनी और ये, और जब तक हमारी Rabri बन रही है ये इधर हम पनीर ले लेंगे। ये देखिए पनीर अभी तो पूरा क्रम्बल स्टेट में है, तो इसको हमने हाथ की हथेली से पूरा अच्छे से मल मल के हमने इसको मुलायम बनाना है। तो इसमें अभी थोड़ा सा जो कॉर्नफ्लोर लिया था एक चम्मच, वन टीस्पून हम इसमें ऐड कर देंगे। तो इसको ऐड करने से क्या होगा कि हमारा जब हम उबलते हुए पानी में इसको रसगुल्ले डालेंगे तो ये फटेंगे नहीं। तो ये इधर हम एक पतीला ले लेंगे, पानी का बड़ा पतीला लेना है थोड़ा सा। तो उसमें एक कटोरी हमने चीनी डालनी है और चीनी डालने के बाद इसको अच्छे से उबालना है। और जब तक ये पानी उबल रहा है इधर हम अपना फिर से एक बार पनीर को देख लेते हैं। पनीर अभी और थोड़ा सा मसलना पड़ेगा। तो कम से कम भी पनीर को आठ मिनट हम अच्छे से मल मल के हमने मुलायम करना है। ये देखिए पूरा एक साथ इकट्ठा होने लग गए हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा इसमें क्रैक दिख रहे हैं, तो इसको अभी थोड़ा सा और मसल लेते हैं। तो आप ये चीज़ें जो टिप्स मैं दे रही हूँ आप ज़रूर ध्यान से सुनिए, ताकि जब आप रसमलाई बनाएं तो आपकी भी इतनी ही परफेक्ट रसमलाई बनेगी। तो ये अच्छे से हमने मसल के इसको कर लिया है और ये अब हमने थोड़े छोटे छोटे पीसेस लेने हैं। अगर आप इसको गोल बनाते हैं तो रसगुल्ले बन जाएंगे और इसको थोड़ा फ्लैट कर देंगे तो इसको आ, रसमलाई बन जाती है। तो क्योंकि रसमलाई थोड़ी फ्लैटन होती है तो छोटे छोटे ही बनाने हैं, क्योंकि ये जब उबलते हुए पानी में हम डालेंगे तो ये साइज़ में पूरा डबल हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, बहुत बड़े बड़े नहीं बनाने हैं। तो ये देखिए क्रैक जो है हमने दिखने नहीं चाहिए इसमें। तो अच्छी तरह से बन गए हमारे जी रसमलाई में डालने के लिए रसगुल्ले। एक लीटर दूध के जो पनीर हमने बनाया था उससे कम से कम भी सोलह से सत्रह हमारी ये पीसेस बन गए हैं। तो इसको हमने उबलते हुए पानी में डालना है। जो पानी जब तक थोड़ा गर्म होगा तब नहीं, पूरा उबलते हुए पानी में डालना है इसको। तो बहुत ज़्यादा इसको हिलाना नहीं है, कम से कम भी इसको दस से बारह मिनट तेज़ आंच पे इसको हमने बॉईल करना है। ये देखिए अभी से पूरा डबल हो गए हैं साइज़ में। तो इसको हम थोड़ा साइड वाले बर्नर पे रख देते हैं और इधर हम देख लेते हैं अपनी Rabri. तो Rabri जो देखिए बहुत अच्छी बन रही है। इसको भी Rabri बनने में भी कम से कम बारह मिनट लगते हैं, तो क्योंकि सिम पे ही बनती है तो Rabri जो है हमने थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है, थोड़ी पतली ही रखनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा अच्छी Rabri बन रही है अभी हमारी। तो ये देखिए साइज़ में पूरा हो गया है डबल। ये मैंने गैस बंद कर दिया उसकी। तो इसको अब हम क्या करेंगे कि एक कंटेनर लेंगे जिसमें कि आइस कोल्ड वाटर लेना है हमने। तो ये गरम जो रसगुल्ले हैं वो इस हम इसमें ठंडे पानी में शिफ्ट करेंगे। तो इससे क्या होगा कि एक तो रसगुल्ले जो है हमारे पूरे फर्म हो जाएंगे और रसगुल्ले की कुकिंग प्रोसेस रुकने से ये जो है हमारे रसगुल्ले सॉफ्ट हो जाते हैं। अगर हम इसको उबलते हुए पानी में ही रहने देंगे तो ये जो है पनीर थोड़ा कड़क हो जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो अब आप ये कोल्ड वाटर में डालने के बाद इसको पाँच मिनट ठंडे पानी में रहने देना है। तो ये जो शुगर सिरप है, या तो आप गुलाब जामुन बनाने में ट्राई इसको यूज़ कर सकते हैं या किसी भी और चीज़ में आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए पूरे फर्म हो चुके हैं हमारे। ये अब हम Rabri में डालेंगे तो ये टूटेंगे नहीं। तो एक फ्लैट हमने कंटेनर ले लेना है कांच का। तो इसमें हम सारे जितने भी हमारे पीसेस हैं सारे इसमें प्लेस कर देंगे, अच्छे से सजा देंगे और इसके ऊपर हम सारी अपनी Rabri डाल देंगे। तो ये देखिए, तो Rabri हमारी देखिए इतना ही पतला रखना है आपने। तो इसको अब कम से कम भी दो घंटे रूम टेम्परेचर पे रखना है ताकि ये पूरा जो रस है उसमें रसगुल्ले में चले जाएं। और दो घंटे के बाद अब मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसने पूरा एब्जॉर्ब कर लिया है रस को, Rabri को। तो इसके ऊपर जो ड्राई फ्रूट हमारा बचा हुआ था वो मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। तो ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, पूरा मार्केट के जैसा, बहुत ज़्यादा अच्छी बनी है। तो मेरे से इंतज़ार नहीं हो रहा है, मैं ट्राई करके दिखाती हूँ आपको। बहुत यम्मी बनी है, देखने में इतनी सुंदर लग रही है, तो खाने में तो बहुत ही लाजवाब है। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है, पूरी मुंह में घुल जाने वाली। तो आप किस कोई भी मौका हो ये Rabri और रसगुल्ले ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा यम्मी है, सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो ये ट्रस्ट में बहुत अच्छी बनी है। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को लाइक और Subscribe कीजिए। तो मिलते हैं हम एक अगले वीडियो में एक नई हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and stay blessed. Happy Karwachauth. सभी को बहुत सारा प्रेम।